हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Vandana Rai Home Maker में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मैंने अपनी पिछली वीडियो में एक अपनी पुना पुरानी बनारसी साड़ी से मैंने कलीदार लहंगे की कटिंग आपके साथ शेयर की थी और आज मैं उस लहंगे उस लहंगे के ब्लाउज़ की कटिंग आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये जो है उस बनारसी साड़ी का आंचल है। ये आंचल मैंने कट करके निकाल दिया था और आज मैं इस आंचल से उस लहंगे की चोली यानी ब्लाउज़ की कटिंग आपको बताऊंगी। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये बनारसी साड़ी का आंचल है जो मैंने कट करके निकाल दिया था अपनी साड़ी से और आज इस आंचल से मैं उस लहंगे की चोली बनाऊंगी। तो ये ग्रीन वाला पार्ट जो है मैं इस पार्ट की चोली बनाऊंगी। तो इस पार्ट को जो है मैं पहले काट कर अलग कर दे रही हूँ। तो इस पार्ट को थोड़ा सा बढ़ाते हुए मैं कट कर ले रही हूँ, जिससे ये बढ़ाया हुआ पार्ट सिलाई में चला जाएगा और ये ग्रीन वाला पार्ट ही ऊपर उभर कर आएगा। तो लगभग एक इंच एक इंच का मार्जिन रखते हुए मैं इस पिंक वाले पार्ट को काट कर अलग कर देती हूँ। तो ये पार्ट जो है मैंने काट कर इसका अलग कर दिया। अब अगर मेरे को स्लीव्स बनानी होंगी तो मैं इस कपड़े से स्लीव्स बना लूँगी, वरना मेरे को अभी स्लीवलेस चोली बनानी है तो मैं इस कपड़े को अलग रख देती हूँ। बाद में अगर मुझे कभी लगेगा कि स्लीव्स अटैच करनी है तो मैं उस कपड़े से अटैच कर लूँगी। तो ये कपड़ा जो है ये आप लोग देख सकते हैं, ये कपड़ा मेरा निकल कर आ गया है। अब हमको 36 चेस्ट की चोली बनानी है, तो हम इस कपड़े को पहले डबल कर लेंगे। ये मैंने डबल कर लिया और अब जो है ये कपड़ा आप देख सकते हैं डबल हो गया है। अब इंची टेप पर हम 36 इंच का निशान देखेंगे। यहाँ पर 36 इंच का निशान है, ये आप लोग देख सकते हैं। तो इस पर जो है हम अपना ये एक बार ऐसे मोड़ेंगे। ये मैंने एक बार मोड़ा, उसके बाद एक बार और ऐसे, ये दो बार मैंने इसको मोड़ दिया। तो आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर, ये फोर बार ये इंची टेप हमारा दिख रहा है। अब हम इसमें ऐसे नाप देखेंगे तो ये जो हमारा हो गया नौ इंच पे, मतलब थर्टी सिक्स का चौथा भाग नौ आया। तो इसको ऐसे हिसाब करने का तरीका होता है, इसमें हम डेढ़ इंच मार्जिन ले लेंगे तो नौ और डेढ़ लगभग साढ़े दस इंच हमारा हो गया। तो इस कपड़े को पहले मैंने ऐसे डबल कर लिया, उसके बाद इसको मैं एक फोल्ड और ऐसे कर दूंगी।
तो ये कपड़ा हमारा वन टू थ्री फोर चार तक हो गया है। उसके बाद थर्टी सिक्स इंच की मेरे को बनानी थी तो मैंने थर्टी सिक्स इंच पर जैसे आपको बताया था एक बार रखा इंची टेप, उसके बाद एक बार और नापा, इतना आया तो इतना हमको चाहिए और इतना कपड़ा लगभग इतना हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा हो रहा है तो हम इतना कपड़ा मार्जिन में रख लेते हैं और नाप ले रहे हैं ये कपड़ा लगभग कितना है। तो ये दो सवा दो इंच लगभग कपड़ा है तो मैं पूरा मार्जिन में रख लेती हूँ क्योंकि ये बनारसी साड़ी का ब्लाउज है, कपड़ा भी मोटा है और मेरे को लाइनिंग भी लगानी है तो इस वजह से इसको मैं पूरा ही ले ले रही हूँ। और ब्लाउज की लंबाई मेरे को चाहिए लगभग सोलह इंच ब्लाउज की लंबाई चाहिए तो सोलह में मैं एक इंच और ऐड कर दे रही हूँ, सिलाई में चला जाएगा सत्रह इंच। तो सत्रह इंच पर मैं यहाँ निशान लगा देती हूँ और इसको मैं कट करके अलग कर ले रही हूँ और इस भाग की, इस भाग का हम ब्लाउज़ बनाएंगे। तो ये सत्रह इंच पे मैंने निशान लगा लिया। अब मेरे को बोट नेक ब्लाउज़ बनाना है तो बोट नेक ब्लाउज़ बनाने के लिए यहाँ से साढ़े छः इंच पर एक निशान लगाएंगे। ये मैंने साढ़े छः इंच पे निशान लगा लिया। ये निशान जो है, ये नाप जो है किसी भी लेडी में आराम से हो सकती है। और उसके बाद यहाँ पर हम लगाएंगे पाँच इंच का निशान और उसके बाद फिर यहाँ पर हम चार इंच का निशान एक और लगाएंगे। तो एक निशान हमारा चार इंच पे हो गया और एक निशान हमारा साढ़े छः इंच पे हो गया। फिर गले का निशान भी हम चार इंच पर लगा लेंगे क्योंकि ये हमारा बोट नेक ब्लाउज़ है तो इसका गला थोड़ा छोटा ही रहता है। उसके बाद फिर इस निशान को हम ऐसे सीधा ऐसे खींच लेंगे और ये जो निशान मैंने लगाया था साढ़े छः इंच का, ये मुड्ढे का निशान है, इसको हम ऐसे मिला देंगे। ये आप देख सकते हैं इस निशान को इस निशान से मैंने ये पाँच इंच का लिया था मैंने, और यहाँ से ये गले, ये गले का निशान होगा, ये ज्वाइंट वाले भाग से निशान लेना है। यहाँ से मैंने साढ़े छः इंच का निशान लिया और इस निशान को ऐसे मैंने क्रॉस करके मिला दिया। उसके बाद ये मेरे को गला बनाना है आगे और पीछे, तो इस निशान को भी मैं ऐसे लाइन खींचकर इसी की तरह मिला लूँगी। तो पहले मैं यहाँ से एक सीधी लाइन खींचूंगी ऐसे, और ये जो निशान है इस पर से भी मैं एक ऐसे सीधी लाइन खींचूंगी इस तरह से।
और आप देख सकते हैं कि एक बॉक्स टाइप यहाँ भी बन गया और एक बॉक्स टाइप यहाँ भी बन गया। और अब एक इंच का ये इंची टेप से एक इंच की ऐसे तिरछी लाइन इस प्रकार से मैं खींचूंगी इसमें भी, और एक इंच की ऐसे तिरछी लाइन मैं यहाँ भी खींच लूँगी। और फिर इस तिरछी लाइन से ऐसे मैं सटाते हुए गोलाई कर दूँगी। ये आप देख सकते हैं कि इस तरह से ऐसे ऐसे गोलाई कर देनी है। और इसमें भी सेम उसी प्रकार से ऐसे गोलाई कर देनी है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक बार फिर समझा देती हूँ कि मेरे को 36 चेस्ट का ब्लाउज़ चाहिए। उसके लिए मैंने इंची टेप में 36 के निशान पर अपना इंची टेप ऐसे रखा और एक बार और उसके बाद एक बार और, ये दो बार मैंने इसको फोल्ड किया, जिससे मेरा नौ इंच पर ये निशान आया। और इसमें मैंने लगभग सवा दो इंच का मार्जिन रख लिया, क्योंकि मेरा इतना ही कपड़ा बचा था। मैंने कपड़ा कट नहीं किया, पूरा कपड़ा मैंने ले लिया। और ये कपड़ा मेरा one two three four four का कपड़ा है। आप देख सकते हैं कि ये आंचल जो है ये मेरा कट के निकला था। मैंने एक बार इसको ऐसे फोल्ड किया, फिर दोबारा से मैंने इसको ऐसे फोल्ड किया, ये चार ता हो गया। और ये बंद वाले पार्ट की तरफ से मैंने यहाँ से यहाँ तक साढ़े छः इंच पर एक निशान लगाया और फिर यहाँ से यहाँ तक जो है मैंने चार इंच पर एक निशान लगाया। उसके बाद फिर यहाँ से यहाँ तक भी मैंने एक चार इंच पर निशान लगाया और फिर इस किनारे से इस किनारे तक मैंने एक निशान पाँच इंच पर लगाया। उसके बाद इस सीधी रेखा से मैंने यहाँ पर एक बॉक्स बना लिया और इस निशान को और इस निशान को ऐसे लाइन से मिलाते हुए एक बॉक्स मैंने यहाँ बना लिया और एक इंच की ऐसे तिरछाई लेते हुए मैंने ये गोलाई बना ली इसमें भी और इसमें भी। और उसके बाद मेरे को यहाँ पे लगभग आधे इंच का ऐसे यहाँ पे कंधा इसका डाउन करना है, तो नाप लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, हल्की सी यहाँ पर ऐसे तिरछाई कर दी जाती है। और इस ब्लाउज़ की लंबाई मेरे को 16 इंच रखनी थी, तो मैंने इसमें एक इंच का मार्जिन ले लिया 17 इंच, क्योंकि कुछ सिलाई में भी कपड़ा चला जाता है। तो ये 17 इंच पर मैंने इसको निशान लगा लिया है। अब जो है मैं इसकी कटिंग करूँगी, ये गोलाई लेते हुए ऐसे, और ये मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। ये बोट नेक का ब्लाउज़ बन रहा है, तो पहले मैं इसकी कटिंग कर ले रही हूँ। तो ये कटिंग जो है मैंने कर दी और ये कपड़ा मेरा निकल गया है। अब जो है ये निशान जो मैंने गोलाई वाला लगाया था, मैं यहाँ से कटिंग करते हुए आऊँगी यहाँ तक, फिर इस तिरछाई वाले पार्ट को यहाँ से यहाँ तक कटिंग करूँगी और फिर इसको ऐसे गोलाई लेते हुए पूरा मैं यहाँ से यहाँ तक कटिंग कर दूँगी। तो मैं यहाँ से कटिंग करना शुरू करती हूँ।
तो आप देख सकते हैं कि ये कपड़ा मैंने काट कर अलग कर दिया। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक और ये ऐसे ये ये भी मैंने कटिंग कर दी है और ये कटिंग करके अलग हो गया है। और अब जो है ये ब्लाउज़ मेरा बोट नेक का निकल गया है और अब हम इसमें प्लेट्स बनाएंगे। आप लोग देख सकते हैं कि ये कटिंग जो है पूरी हो गई है और अब मैं एक पार्ट को अलग कर ले रही हूँ। मैंने ब्लाउज़ का एक पार्ट ये अलग कर दिया है और ये जो है ये मेरा फ्रंट का पार्ट रहेगा और इसमें जो है मैं हल्की सी इसकी कटिंग और गहरी कर दूंगी जिससे ये मेरी फिटिंग बहुत अच्छी आए। और इस पर कोई नाप लेने की ज़रूरत नहीं है, इसको बस खुद ही ऐसे हल्का सा दबाते हुए इस मुड्ढे की कटिंग और गहराई से हल्की सी कर देनी चाहिए जिससे सिलाई के बाद बहुत अच्छी फिटिंग आए और मुड्ढा थोड़ा भी झूले ना। तो मैं बहुत हल्का सा आधा इंच से कम ही इसकी हल्की सी गहराई की कटिंग ऐसे आप लोग देख सकते हैं, बस इतना सा ये मैंने कर दिया। और ये जो है बोट नेक है, इसकी गले की गहराई हम चार इंच रखे थे, अगर हम चाहें तो पाँच इंच या साढ़े पाँच इंच भी अपनी इच्छा अनुसार ये गहराई हम ले सकते हैं। और अब मेरे को ये जो है प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बनाना है तो इसकी मैं प्लेट्स डालूंगी। तो यहाँ से जो है ये बंद पार्ट की तरफ से यहाँ से मैं साढ़े चार इंच पर निशान लगा लूँगी। ये मैंने साढ़े चार इंच पर एक निशान लगा लिया और ये जो ऊपर का कंधी है इसकी ये कोने से पकड़कर मैं दस इंच पर एक निशान लगाऊंगी। ये दस इंच पर मेरा एक निशान लग गया है और इस निशान को मैं, इस दस इंच वाले निशान को मैं ऐसे सीधा खींच ले रही हूँ और इस चार, साढ़े चार इंच वाले निशान को इस दस इंच वाले निशान से सीधा मेरे को ऐसे मिला देना है। ये मैंने मिला दिया। उसके बाद ये मेरी प्लेट्स बन जाती, मगर मेरे को इस ब्लाउज़ को प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बनाना है तो इसको मैं ऐसे गोलाई से लेते हुए ये जो मेरा मुड्ढा है, स्लीव्स बने लगेंगी इसमें, तो मैं इसी में इसको ऐसे मिला दूंगी। तो इसको हल्की सी ऐसे गोलाई लेते हुए आप लोग देख सकते हैं इसको ऐसे मिला दिया जाता है। और अब मैं इसको कट कर लूँगी और फिर सिलने के बाद फिर से मैं इसको इसमें अटैच करूँगी। तो मैं इसको कट कर ले रही हूँ।
तो आप लोग देख सकते हैं कि ये जो निशान मैंने लगाया था, ये पल्ला मैंने काट कर ऐसे अलग कर दिया और अब ये कट कर अलग हो चुका है और ये जो पार्ट है ऐसे आ गया और ये जो दो टुकड़े हैं ये ऐसे आ गए। अब मैं इसको सिलाई करके आपको बता दूंगी। ये मेरा आगे का पार्ट हो गया ब्लाउज़ का और अब मैं पीछे का पार्ट कैसे क्या करना है वो भी आपको बता देती हूँ। ये जो है ये ब्लाउज़ का मेरा पीछे का पार्ट है। अब इसको भी मैं उसी तरह मोड़ूंगी। ये मैंने मोड़ लिया है। ये गला है और ये स्लीव्स है, यहाँ स्लीव्स अटैच होती है। इसको भी मैं सेम उसी तरह साढ़े चार इंच पर यहाँ से ऐसे निशान लगाऊंगी। यहाँ भी प्लेट्स पड़ती हैं बट मैं इसको कट नहीं करूँगी, यहाँ सिर्फ प्लेट्स डालूँगी। तो ये मैंने साढ़े चार इंच पर निशान लगाया और ऊपर से ये दस इंच हो गया यहाँ पर, और इस निशान को हम ऐसे मिला देंगे। और ये जो है यहाँ पर हम प्लेट्स बना देंगे, ये दोनों तरफ बनेगी ऐसे। तो इसको निशान को हमको ऐसे हम कर लेंगे इसको। तो मेरा निशान इस बगल भी आ गया और इसको भी हम डार्क कर लेंगे ऐसे। तो यहाँ पर और यहाँ पर हमको पकड़ के सिलना होगा ताकि हमारी प्लेट्स बन जाएं। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा गोलाई करूँगी बैक में। तो ये गोलाई करने के लिए मैंने इसको ऐसे मोड़ा और जितना बड़ा हमको चाहिए बैक थोड़ा सा ओपन चाहिए तो इसमें कुछ नहीं करना है, ये एकदम बराबर से ये कंधा पकड़ के ये मोड़ना है। और ये जॉइंट वाला पार्ट है तो इसके एकदम कॉर्नर पे ऐसे निशान लगाना है। और जितना हमको बैक डीप चाहिए हमको उतना यहाँ पर हाफ सर्कल ऐसे इस टाइप से ऐसे बना लेना है। ये आप देख सकते हैं। इसको अपने अनुसार हम गोलाई दे सकते हैं, कम या ज़्यादा। और ये मैंने गोलाई दे दी है इसको। अब इसको मैं कट कर दूंगी तो ये मेरा बैक पे थोड़ा सा राउंड शेप गोलाई में आ जाएगा। तो मैं इसको कट कर ले रही हूँ।
तो आप देख सकते हैं कि ये पार्ट मेरा कट होकर निकल गया है और ये जो है ये मेरा बैक हो गया पीछे का, और यहाँ पर ये मेरा बैक पे थोड़ा सा ओपन हो जाएगा, डिज़ाइन हो जाएगा और ये नीचे से थोड़ा सा मोड़ कर मैं सिलूँगी तो ये इतना जो है ओपन रहेगा। अगर आपको और ओपन करना है तो इसको जो है और नीचे से थोड़ा सा और कटिंग कर सकते हैं, तो ये पार्ट जो है थोड़ा और ओपन हो जाएगा, लेकिन मेरे को इतना ही रखना है। तो ये कटिंग हो चुकी है। अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग का तरीका बता दूंगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये मैंने ब्लाउज़ का दोनों पार्ट कट कर लिया है। ये ब्लाउज़ का पीछे का पार्ट है, इसमें मैंने इधर से पीछे को बैक को थोड़ा सा ओपन किया है, यहाँ पर मैं लटकन लगाऊंगी। और ये मेरा आगे का पार्ट है, इसको मैंने यहाँ से कट किया है क्योंकि ये प्रिंसेस कट ब्लाउज है। इसको मैं फिर बाद में इसमें सिलने के बाद, लाइनिंग लगाने के बाद अटैच कर दूंगी और साइड में मैं जिप लगाऊंगी, इसमें कोई हुक वगैरह नहीं लगेगा। और ये बोट नेक है और ये 36 इंच का चेस्ट का ब्लाउज बनकर तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरे ब्लाउज़ की कटिंग की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको इस ब्लाउज की स्टिचिंग को बहुत अच्छे से करना बता दूँ। तो सब्सक्राइब करने का तरीका बहुत ही आसान है। वीडियो के नीचे रेड कलर से ये जो सब्सक्राइब लिखा रहता है, इसको अगर जब ये रेड कलर से लिखा हुआ है तो इसको बस ऐसे टच कर देना है और इसका कलर चेंज हो जाएगा। इसका मतलब है कि आपने सब्सक्राइब कर लिया है। तो इस बटन को आप टच करें और ऐसे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और इस तरह से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये बिल्कुल ही फ्री है, इसका कोई चार्ज नहीं लगता है। तो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियो को लाइक करिए। तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।